आज के लेक्चर्स के ऊपर फोकस करना। टॉपिक वाइज सीरीज को हम डिस्कस कर रहे हैं। टॉपिक हमारा रहेगा COMPUTER SECURITY। यहाँ से आपके एग्जाम में QUESTIONS देखने को मिलेंगे। COMPUTER SECURITY से जितने भी एमसीक्यूज हमने एनालाइज किए हैं वह सभी QUESTIONS इंक्लूड कर दी गए हैं। फ्रेंड्स, इसमें प्रीवियस पेपर से लेकर टॉप टेन मैगजीन्स और हाईलाइटेड एमसीक्यूज सभी डिस्कस हैं। यहाँ से आपको कम से कम चार से पाँच लेक्चर्स एमसीक्यूज के रूप में देखने को मिलेंगे। हर एक QUESTIONS इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके इस एग्जाम के लिए। फर्स्ट QUESTIONS आपके स्क्रीन के सामने है, मॉक टेस्ट के रूप में लगाना है। It takes advantages of basic hardware and software security characteristics बताना है। एक बुनियादी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर सुरक्षा विशेषताओं का लाभ उठाता है। क्या वो सिस्टम डिजाइन है, डाटा एक्सेस कंट्रोल है, सिस्टम एक्सेस कंट्रोल है या फिर नन ऑफ दिस। चलिए बताइए। The right answer is option number A, यानी कि सिस्टम डिजाइन। आई होप सबका आंसर सही भी हुआ होगा और आपकी प्रैक्टिस भी बहुत बढ़िया चल रही होगी। फ्रेंड्स, अगर आपकी प्रैक्टिस बढ़िया चल रही है और इस एग्जाम के लिए अगर आप फ्री टेस्ट लगाना चाहते हैं हज़ारों स्टूडेंट्स के साथ, तो ये है HP GK HUB की टीम का नंबर। यहाँ पर व्हाट्सअप करना, लेकिन व्हाट्सअप करते समय free test JUNIOR_OFFICE_ASSISTANT जरूर मेंशन करें। और आप इस गवर्नमेंट जॉब के लिए बिल्कुल सीरियस हैं तब आप प्रोफेशनल्स के अंडर इस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपकी बहुत ही बढ़िया तैयारी हो जाती है। सारी जानकारी व्हाट्सएप करके आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट यहाँ पर QUESTIONS आपकी स्क्रीन के सामने है। Verifications of a login name and password is known as, बताइए। अगर QUESTIONS गलत होता है तो आप मानकर चलिए कि अभी आपको मेहनत की जरूरत होगी। बताइए। The right answer is option number C, यानी कि authentication. Verification of a login name and password is known as authentication. Clear? आपके एग्जाम में यहाँ से QUESTIONS देखने को मिलेंगे। हमीरपुर बोर्ड जरूर पूछेगा, स्किप करके जाओगे मुश्किल आपको आएगी। The scrambling of code is known as, बताइए। ऑप्शन सभी के सामने है। फ्रेंड्स, फास्ट सुपीरियर कोर्सेज भी आपके चल रहे हैं, ज्वाइन आप कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर लेना। The right answer is option number encryption. Clear? I hope सबका आंसर सही हुआ होगा। नेक्स्ट यहां पर देखते हैं, cracked software are another source of, बताना है जल्दी से।
The right answer is option number B यानी कि वायरस अटैक। चलिए नेक्स्ट यहां पर देखते हैं कंप्यूटर वायरस इज। दोस्तों फोकस करिए इन QUESTIONS के ऊपर, इंपॉर्टेंट QUESTIONS है, ठीक है। अगर आपके कंसेप्ट बहुत बढ़िया क्लियर हुए हैं तब आपको ये बिल्कुल आते होंगे QUESTIONS। हमीरपुर बोर्ड इसी तरह के QUESTIONS आपके एग्जाम में पूछने वाला है। The right answer is option number C यानी कि अ कंप्यूटर प्रोग्राम, ठीक है। Computer virus a computer program according to options. Clear. Next यहां पर देखते हैं which virus spreads in application software. Application software में कौन सा वायरस फैलता है? क्या वो मैक्रो है, बूट है, फाइल है, एंटीवायरस है, बताना है। और आप सभी को इन सभी के बारे में क्लियर भी होना चाहिए, ठीक है, थोड़ा थोड़ा आपको क्लियर होना चाहिए। फ्रेंड्स कंप्यूटर के लिए फुल QUESTIONS आप ज्वाइन कर सकते हैं, जीके के फुल QUESTIONS आप ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर लेना। कोर्सेज के अंदर आपको ये सब कुछ मिलता है with full mock test series professionals के अंडर बनाई गई हैं। सभी का एक्सपीरियंस आपके लिए काम आएगा इस एग्जाम को टैकल करने के लिए। क्लियर। मैक्रो वायरस, चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं। पहला computer virus, first computer virus is, बताना है, सोचना है। Right answer option number A यानी कि कीपर। अब दोस्तों आपके माइंड में ये QUESTIONS भी पुटअप हो रहा होगा कि आपके एग्जाम में क्या QUESTIONS का लेवल रहने वाला है। फ्रेंड्स सेम इसी तरह का लेवल आपके एग्जाम में हमीरपुर बोर्ड पूछने वाला है, ठीक है, बिल्कुल हंड्रेड प्रतिशत। तब आप इन QUESTIONS की वैल्यू को देख सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। Which of the following enables to determine how often a user visited a website? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा ये निर्धारित करने में सक्षम होता है कि उपयोगकर्ता किसी वेबसाइट पर कितनी बार आया है? बताइए। आपको हैकर्स के बारे में पता होना चाहिए, स्पैमर के बारे में पता होना चाहिए, फिशिंग, फिश, आइडेंटिफाई थेफ्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए। ये थोड़ा थोड़ा बेसिक आपको पता होना चाहिए क्योंकि आपके एग्जाम के लिए ये इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं। The right answer is option number A यानी कि हैकर्स। क्लियर है। चलिए next, the first PC virus was developed in, बताइए, सोचिए। अगर आपके QUESTIONS सही हो रहे हैं तो वेल डन। दोस्तों आप मंजिल से बहुत बहुत नजदीक हैं।
ठीक है, बस थोड़ी सी गाइडिंग और थोड़ी सी और मेहनत कर लेना, आपका एग्जाम निकल जाएगा, आज बोल रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जिनका पेपर क्लियर होगा और बाद में हमें मैसेज करेंगे। The right answer is option number B N की 1986। एक्सपीरियंस्ड टीम है, ज्वाइन करिए, आपके लिए फायदा होगा। Next, dash is a type of software design to help the users computer detect virus and avoid them. बताइए, एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है जो उपयोगकर्ता के कंप्यूटर को वायरस का पता लगाने और उनसे बचने में मदद करने के लिए डिजाइन किया जाता है। आपको दोस्तों मालवेयर के बारे में पता होना चाहिए, आपको एडवेयर के बारे में पता होना चाहिए, एंटीवायरस के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, मालवेयर से रिलेटेड तो QUESTIONS होगा ही होगा, एंटीवायरस से रिलेटेड QUESTIONS तो होगा ही होगा। क्या आप इन चीज़ों को स्किप कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। बताइए, antivirus is the right answer. Next यहाँ पर देखते हैं, which one of the following usually used in the process of WiFi hacking. बताइए, वाईफाई हैकिंग करने के लिए इनमें से कौन सा उपयोग किया जाता है, प्रक्रिया कौन सी यूज की जाती है? ऑप्शंस आपके सामने है, इंपॉर्टेंट है। The right answer is option number A. अब दोस्तों ये जो QUESTIONS है वो पिछले 8 महीने की लगातार मैगजीन्स में QUESTIONS हाईलाइटेड हुआ है। हो सकता है कि आपके एग्जाम में डायरेक्ट QUESTIONS पूछा जाए। In ethical hacking and cyber security there are dash types of scanning. बताइए, एथिकल हैकिंग और साइबर सुरक्षा में डैश स्कैनिंग के प्रकार हैं। सभी को आना चाहिए, QUESTIONS इंपॉर्टेंट है। हमीरपुर बोर्ड इस तरह के जरूर QUESTIONS पूछेगा। The right answer is option number C, यानी कि 3। याद रख लेना QUESTIONS को, ठीक है। अगर एक भी क्वेश्चन छूटेगा बहुत कुछ स्किप हो जाएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, कोड रेड डैश का एक प्रकार है, ऑप्शन सामने है। वेल डन अगर आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं। लाइक खुद के लिए करके जाना, क्योंकि ये आपकी मेहनत है कि आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं। बताइए, the right answer is option number C, यानी कि कंप्यूटर वायरस। क्लियर। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं, which of the following can be considered as the elements of a cyber security. बताइए, which of the following can be considered as the elements of a cyber security. निम्नलिखित में से किसे साइबर सुरक्षा के एलिमेंट के रूप में माना जा सकता है? कंप्यूटर को इंग्लिश में रीड करने की कोशिश करो, हिंदी बहुत टिपिकल होती है, अंडरस्टैंड नहीं की जा सकती हिंदी कंप्यूटर में, ठीक है। The right answer is option number D, यानी कि all of the above. Clear. Next, in the computer networks the encryption techniques are primarily used for improving the, बताइए Important questions, highlighted questions, MCQs questions की कैटेगरी में questions हैं पिछले सिक्स मंथ की मैगजीन्स में, और आपके हिमाचल और सेंट्रल लेवल के एग्जाम में questions पूछा गया है। The right answer is option number A, यानी कि सिक्योरिटी। अब दोस्तों आपको क्या करना है, HP GK HUB की टीम का व्हाट्सएप करिए, फुल कोर्स की जानकारी प्राप्त करिए। किसी भी तरह से एग्जाम हॉल में जाने से पहले आप, आप उन सभी questions को, उन टेस्ट को, उन मॉक टेस्ट को, एमसीक्यू सीरीज को, हाईलाइटेड सीरीज को रीड करके जाइए, एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। ठीक है, क्योंकि जितने ज़्यादा आप इस एग्जाम के लिए एमसीक्यूज रीड करोगे उतने ज़्यादा आपके चांसेस ज़्यादा रहेंगे। ठीक है, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है, जुड़े रहना है। तो फिलहाल दोस्तों इसके साथ जय हिंद, जय हिमाचल।